यूनिफॉर्म सिविल कोड का खेल शुरू। उत्तराखंड सरकार को यूसीसी ड्राफ्ट पेश। क्या विरोधी मचाएँगे बवाल? केंद्र सरकार की विरोधी पार्टियाँ जिस कानून का विरोध करते आ रही हैं, उसमें आज एक और प्रगति हुई है। यह प्रगति यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड की दिशा में हुई है, क्योंकि यूसीसी की दिशा में आज एक और कदम बढ़ गया है। यूसीसी समिति की प्रेसिडेंट जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई ने यूसीसी मसौदा समिति के मेंबर्स के साथ उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी को ड्राफ्ट रिपोर्ट सौंप दी है। इसके लिए पुष्कर सिंह धामी सरकार ने 27 मई 2022 को एक पाँच सदस्यीय कमेटी का गठन किया था, जिसकी अध्यक्षता जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई को दी गई थी। जस्टिस रंजना प्रकाश की टीम की तरफ़ से यूसीसी का ड्राफ्ट मिल जाने के बाद धामी सरकार इसकी कैबिनेट बैठक में मंजूरी देगी। साथ ही मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो धामी सरकार 6 फरवरी को ही यूसीसी को विधेयक के रूप में विधानसभा में पेश कर सकती है। यूसीसी समिति की तरफ़ से ड्राफ्ट रिपोर्ट मिलने के बाद उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है।
लंबे समय से हम सबको प्रतीक्षा थी कि ड्राफ्ट हमको मिले, कमेटी ने अपना काम किया, हमको आज ड्राफ्ट मिल गया है। हमने चुनाव से पूर्व उत्तराखंड की देवतुल्य जनता से ये वायदा किया था, संकल्प लिया था हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी के मार्गदर्शन में, उनकी प्रेरणा से कि हम नई सरकार के गठन होते ही समान नागरिक संहिता के लिए कानून बनाने का काम करेंगे। और आज हमको ड्राफ्ट मिल गया है, हम उस दिशा में आगे बढ़ेंगे। विधानसभा का सत्र आहूत है और इस ड्राफ्ट का परीक्षण करेंगे। इस ड्राफ्ट का परीक्षण करने के बाद जो भी जरूरी औपचारिकताएँ हैं पूरा करके विधानसभा के सत्र में इस एक्ट को, इस ड्राफ्ट को रखेंगे और उस पर चर्चा करेंगे। चर्चा के बाद जो विधेयक है उस रूप में उसको आगे बढ़ाएँगे।
अब सवाल यह है कि यूसीसी की इस ड्राफ्ट रिपोर्ट में किन कानूनों को बनाने का प्रावधान रखा गया है। हालाँकि आधिकारिक रूप से इस पर कोई घोषणा तो नहीं हुई है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स में सूत्रों के हवाले से बताया जा रहा है कि इस ड्राफ्ट में 400 से ज़्यादा धाराएँ शामिल हो सकती हैं, जिसका मुख्य उद्देश्य पारंपरिक रीति रिवाजों से आने वाली बाधाओं को खत्म करना है। मसलन बहुविवाह पर रोक, लड़कियों की शादी की मिनिमम उम्र 21 साल, लिव इन रिलेशनशिप, शादी का रजिस्ट्रेशन, मुस्लिम महिलाओं को भी बच्चा गोद लेने का अधिकार, विरासत में बेटियों को भी बेटों के बराबर का अधिकार के साथ कई रूल्स में सुधार किए जाने का प्रयास किया गया है। हालाँकि यूसीसी का पूरे देश में जमकर विरोध किया जा रहा है। एक तरफ़ मुस्लिम वर्ग के नेताओं का कहना है कि ये कानून मुसलमान वर्ग को निशाना बनाने के उद्देश्य से लाया जा रहा है, वहीं कुछ राजनीतिक पार्टियाँ भी यूसीसी का जमकर विरोध कर रही हैं। ऐसे में अब तो उत्तराखंड से यूसीसी लागू किए जाने के लक्ष्य में एक और कदम बढ़ा दिया गया है, लेकिन नेशनल लेवल पर जब इसे लागू कर दिया जाएगा तो जो बवाल पहले मचाया जा चुका है, कहीं वो कोहराम में न बदल जाए। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।